नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं Hastrekha का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। यहाँ पे इस हथेली को देखकर मैं निश्चित तौर पे कह सकता हूं कि आप अपने जीवन काल में ऊंचाइयों की वो सीमाएं तय करेंगे जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा और जो आप कभी सोच भी नहीं सकते हैं। लेकिन अभी कम से कम तीन वर्षों तक जीवन में बहुत ज़्यादा कठिनता भी आपके जीवन में रहेगी, खासकर पैसे रुपए को लेके, अपने करियर को लेके। खूब मेहनत और परिश्रम आपको करना पड़ेगा और ठीक तीन वर्ष के बाद आपके जीवन में एक शानदार समय आ रहा है और मैं एक एक चीज को देख करके इसके बारे में बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम एक पॉइंट पे चलते हैं, आपके इष्ट देव को देख लेते हैं। उससे पहले यहां पे देखें तो ये वाला जो हिस्सा होता है इसको कहते हैं भाग्य स्थान, कर्म स्थान, क्योंकि ये कर्म को भी देखता है। शनि का स्थान भी है, ये शनि पर्वत भी इसको कहते हैं। और इसके ऊपर जो फिंगर बनी है इसको मिडिल फिंगर कहते हैं, इस वाली फिंगर को मिडिल फिंगर कहते हैं। अब नेचुरल तरीके से इसका झुकाव देखिएगा, आपको ये हथेली इस प्रकार से कर्व लेती हुई ये उंगली दिखाई दे रही है और इस तरफ, इसका मतलब है कि बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही आपको चीज़ों में सफलता मिलती है, ठीक है ना। और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। ये क्या बता रहा है? आपके संघर्षों की दास्ता को बताता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी बात है, जीवन में यहां पे देखेंगे तो आपके जो मणिबंध है इसमें केवल दो लकीरें दिखाई दे रही है, दो लाइन दिख रही है ना आपके कलाई के क्षेत्र में, रिस्ट में। इसका मतलब क्या है कि स्वयं की मेहनत और स्वयं के परिश्रम से ही आपको अपने जीवन काल में श्रेष्ठ सफलता की प्राप्ति होगी।
अगर आप ये सोचकर चल रहे हैं कि किसी की मेहरबानी से, किसी के सहयोग से मैं अपनी जीवन काल में कुछ कर पाऊंगा, तो आपको अपने जीवन काल से ये गलत फहमी निकाल देनी है। और आपका जो प्रारंभिक जीवन है कम से कम चालीसवें वर्ष तक का, इसमें चाहे आप कुछ भी कर लो, लेकिन तो भी ये संघर्ष की स्थिति में रहेगा, स्पष्ट बता रहा है, ठीक है ना। ठीक 41 ईयर से, इकतालीसवें वर्ष से भाग्य आपका जमकर साथ देता हुआ दिखाई दे रहा है और उसमें भी पैंतालीसवें वर्ष में पूर्ण भाग्योदय यहाँ पे स्पष्ट दिख रहा है। इस और भी चलेंगे। अब देखिएगा यहाँ पे रेखाओं का जाल भी बन रहा है और इसका जो कलर है वो फेट हो रहा है, इसमें ब्लॉक जो ब्लैक कलर है वो आ रहा है, ठीक है ना, कालापन। इसका मतलब है अभी कम से कम तीन वर्षों तक संघर्ष रहेगा और कोई ना कोई चिंता आपके जीवन काल में बनी रहेगी, कोई नहीं मिटा सकता है। हाँ, कुछ उपाय दूंगा, राहत जरूर आपको मिलेगी, लेकिन फिर कह रहा हूं, आपकी हथेली ऐसी हथेली है कि आप ऊंचाइयों की वो सीमा तय करेंगे जो आप सोच भी नहीं सकते हैं। ये स्थिति आपकी हथेली में है। अब यहां पे थोड़ा सा देखिएगा, यहां पे ये आपकी हृदय की लकीर है, ये आपकी मस्तिष्क की रेखा है और ये आपकी जीवन की रेखा है। चंद्रमा से निकल करके, ये मून, मून माउंट से निकल करके एक लाइन जा रही है और सैटर्न तक, ठीक है ना। ये स्थिति बन रही है आपकी हथेली में। स्पष्ट तरीके से देखेगा तो अंग्रेजी का अक्षर एम होता है ना, ये एम आकृति बन रही है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि निश्चित रूप से जो आपके पंच तत्व हैं, ठीक है ना, पंचभूत जिनको कहते हैं, जिनसे शरीर बना है, फाइव एलिमेंट, जो आपके शरीर में आठ चक्र मौजूद हैं, जो आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो देवादिदेव महादेव आपके आराध्य देव हैं। और इस प्रकृति में मौजूद जो प्रकृति की देवी है मां पार्वती, माँ जगदम्बा, माँ पराम्बा, माँ दुर्गा, माँ काली, जिसको भी आप मानते हैं, हैं पार्वती का ही रूप, ठीक है ना, वो आपकी अधिष्ठात्री देवी है। और ये कह रहे हैं कि जितना ज्यादा समर्पण इनके प्रति आपका रहेगा, जीवन में आप उतनी ही दिव्यता और उतनी ही भव्यता की प्राप्ति करेंगे। लेकिन कितनी करेंगे ये इसके ऊपर डिपेंड रहेगा कि आपका समर्पण कितना है, उसकी क्वालिटी क्या है, आप कितना विश्वास करते हैं, कितना विश्वास रखते हैं, ये चीज इस पर निर्भर करेगी। ये स्पष्ट तरीके से दिखाई दे रही है। अब एक चीज देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे जीवन काल के 45वें वर्ष तक धन के मामले में खर्चीला स्वभाव बहुत ज्यादा रहेगा। और ये खर्चीला स्वभाव कब से दिखाई दे रहा है? 36 की एज से लेकर के और 42वें वर्ष तक इसका प्रभाव ज्यादा रहेगा और आंशिक प्रभाव रहेगा 45 ईयर तक। उसके बाद फिर जो है स्थिति बहुत शानदार है, तो खर्चीला स्वभाव कहीं ना कहीं आपका रहेगा। दूसरी बात, इन दोनों के बीच में भी गैप दिखाई दे रहा है। जब जब आपकी कुंडली में शनि महाराज जी साढ़े साती में रहेंगे, ढैया में रहेंगे या बकरी अवस्था में रहेंगे, तब तब इसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा पड़ेगा। अब कितना पड़ेगा ये इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके कर्माज किस प्रकार के हैं। ठीक, इन चीजों को ये स्पष्ट तरीके से दिखा रहा है। अब चलते हैं आपकी हथेली की अन्य चीजों पे। अब बहुत बड़ी चीज है, देखिएगा यहाँ पे स्पष्ट तरीके से देखने की कोशिश करिएगा। यहाँ पे ये है आपकी करियर और धन की रेखा, ठीक, करियर और धन की रेखा ये कहाँ से निकल रही है, ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार से ये जा रही है और चंद्र पर्वत से, मून माउंट से निकल रही है। जब भी धन और करियर की रेखा मून माउंट से निकलती है तो दो चीजों को बताती है। एक तो बहुत ज्यादा मेहनत, बहुत ज्यादा परिश्रम करने के बाद, ये बहुत ज्यादा मेहनत कराती है, बहुत ज्यादा परिश्रम कराती है, तब जाके बयालीसवें से लेके पैंतालीसवें वर्ष के बीच में थोड़ा सा चैन दिलवाती है और पैंतालीसवें वर्ष के आसपास ये भाग्योदय कराती है। दूसरा, ऐसे स्थिति जब आती है तो कई लोगों की शादी होने के बाद भाग्य उदय होता है, स्पष्ट तरीके से बताती है। और धन की और करियर की जो स्थिति है वो शानदार रूप में उभरती है, उससे पहले नहीं। दूसरी बात, ये स्पष्ट तरीके से बता रही है कि जीवन काल के 41 ईयर से, इकतालीसवें वर्ष से प्रत्येक दिन आपके पास धन आएगा, पैसे आएंगे प्रत्येक दिन। आप नोट कर लें इस बात को, ये स्पष्ट बता रहा है 41 ईयर से प्रत्येक दिन आपके पास पैसा आएगा। अब कितना आएगा? आपके मस्तिष्क शक्ति और आपकी योग्यता के अनुसार। अगर वाहन का सुख प्राप्त नहीं हुआ है तो इकतालीस से 41 से लेके 45 ईयर के बीच में मनपसंद वाहन का सुख प्राप्त हो जाएगा, अगर आप चाहेंगे तो। नहीं चाहेंगे तो नहीं होगा, ठीक। दूसरा, अगर अपने घर का सुख प्राप्त नहीं किया है आपने तो 41 से 45 के बीच में या तो घर का सुख प्राप्त हो जाएगा या उसके लिए रास्ता बन जाएगा। और देखिएगा, अगर बिजनेस में आप गए नहीं हैं, लंबे दौर से सोच रहे हैं लेकिन बिजनेस खड़ा नहीं कर पा रहे हैं, ठीक ना, शुरू नहीं कर पा रहे हैं, तो इकतालीसवें वर्ष से लेके पैंतालीसवें वर्ष के बीच में निश्चित रूप से आप अपने बिजनेस को खड़ा भी करेंगे और उसको डेवलप भी करेंगे, व्यापार का सुख मिलेगा। अगर व्यापार कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं और उसको बड़ा रूप नहीं दे पा रहे, उसका फैलाव या उसका विस्तार नहीं कर पा रहे हैं, तो 41 से लेके फिफ्टी, अ, 45 ईयर के बीच में आप उसका विस्तार भी करेंगे, उसको एक डेवलपमेंट की स्थिति में भी ले आएंगे। तो 41 से 45 के बीच में तीन सुख आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। गाड़ी का सुख दिखाई दे रहा है, घर का सुख दिखाई दे रहा है और बिजनेस का सुख दिखाई दे रहा है। मनी आपकी हथेली आपको 41 ईयर से बिजनेस की ओर ऑटोमेटिक ले जा रही है, स्थितियां बदल रही है। अब इसके अलावा देखिएगा, बहुत अच्छी होती है ये भाग्य रेखा। अब ध्यान से देखिएगा, ये जीवन रेखा से निकलकर एक रेखा बुध की ओर जा रही है, जा रही है ना, इसको स्वास्थ्य की रेखा कहते हैं, आरोग्य की रेखा कहते हैं, तंदुरुस्ती की रेखा कहते हैं और बिजनेस की रेखा कहते हैं। ये रेखा स्पष्ट तौर पे बता रही है कि आपकी आयु बढ़ने वाली है, जीवन में निश्चित रूप से सफलता जबरदस्त रूप में उभरने वाली है और बिजनेस जैसा कार्य आप करने वाले हैं उसमें आपको बड़ी तरक्की मिलने वाली है। यानी बोलने के ढंग के कारण भी आप अपने जीवन काल में धन कमाएंगे। लेकिन एक जो है स्वास्थ्य के प्रति ये रेखा थोड़ा सा जो है प्रॉब्लम खड़ी कर रही है और विशेषकर पेट से संबंधित परेशानी को लेके, हार्मोनल सिस्टम को लेके ये चिंताएं दिखा रही है। एक तो आपको वैदिक उपाय दूंगा मैं स्वास्थ्य से संबंधित, क्योंकि यहाँ पे परेशानी दिख रही है। और दूसरा आपको जो है स्वास्थ्य में थोड़ा भी कहीं चीजें लगी तो इग्नोर नहीं करनी है, ठीक है ना। बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं दिखाती ये, छोटी मोटी प्रॉब्लम को लेके चिंताओं में डालती है, परेशानी खड़ी करती है। तो आपको क्या करना है कि एक तो वैदिक उपाय करने हैं, ज्योतिषीय उपाय जो मैं दे रहा हूं, बहुत सरल है लेकिन बहुत पावरफुल है, लेकिन मन से करने हैं, उसके विधि के अनुसार करने तभी फायदा देता है। आधा अधूरा चीज कभी फायदा नहीं देता है। दूसरा, आपको डॉक्टरी सलाह जरूर लेनी है, चीजों को इग्नोर नहीं करना है। तो ये जो हेल्थ इशू है ये आपका बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और चालीसवें वर्ष के आते आते आप चाहे तंदुरुस्ती का मामला हो, चाहे जो है आपका स्वास्थ्य का मामला हो या आरोग्य का मामला हो, आप इसमें चिंता नहीं करने वाली चीज़ों की ओर जाएंगे। धन की स्थिति और करियर की स्थिति भी बेहतरीन अवस्था में आ रही है। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा, ये आपकी यहाँ से मस्तिष्क की रेखा आ रही है और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक शानदार राहु का त्रिभुज बन रहा है, जबरदस्त। लेकिन ये राहु का त्रिभुज क्या फल दे रहा है आपको? वर्तमान में नहीं दे रहा है, शून्य परसेंट भी नहीं। एक परसेंट तो छोड़ेगा, ये अभी शून्य परसेंट भी नहीं दे रहा है। अब क्यों नहीं दे रहा है, इसका क्या मतलब है? क्यों नहीं दे रहे? क्यों? इसका जो ये मेन स्तंभ है, ठीक, ये आपका चंद्रमा से निकल रहा है और ये जब चंद्रमा से निकलता है, ठीक है ना, और इससे त्रिकोण बनता है, तो ये फल कब देता है? 45 ईयर से, पैंतालीसवें वर्ष से।
ये जो त्रिभुज है पैंतालीसवें वर्ष से इसका फायदा मिलता है, उससे पहले 0.1 परसेंट भी फायदा नहीं मिलता है। लेकिन इकतालीसवें वर्ष से ये स्तंभ अपने आप फायदा देने बैठ जाएगा। 45 में जैसे ही आपका भाग्योदय होगा, जबरदस्त रूप में जो है ये फायदा देगा और राहु को अच्छा बनाता है, व्यक्ति के फेवर में बनाता है। तो राहु 45 ईयर में हथेली के अनुसार आपकी फेवर में आ रहा है। तो जब ये इस प्रकार से बनता है, राहु आपके फेवर में आता है, राहु अच्छा हो, तो ऐसे जो लोग हैं जमीन से उठकर आसमान में पहुँच जाते हैं, ऊंचाइयों की वो सीमा तय करते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते। ऐसी स्थितियों को ये देता है और ऐसे लोगों का अपना घर निश्चित तौर पे बनता है, गारंटी के साथ घर का सुख भोगते हैं। तो यहाँ पे ये चीजें दिखाई दे रहा है, आपका राहु पॉजिटिव अवस्था में आ रहा है 45 ईयर से। उससे पहले इसका ये स्तंभ ठीक 41 ईयर से आपके फेवर में आ रहा है। तो आपको थोड़ा सा वेट करना है और अपने जीवन को शानदार स्थितियों में ले जाना है। वर्तमान स्थिति में देखें तो नाड़ी रेखाएँ यहाँ पे स्पष्ट रूप से इस प्रकार से जो है चीजों को खराब कर रही है और यहाँ पे देखिएगा जाल भी बन रहा है और साथ-साथ में नाड़ी की रेखाएँ हैं और अभी तीन वर्षों तक इसका प्रभाव दिखाई दे रहा है। ठीक, क्या प्रभाव डाल रही है देखिएगा, नाड़ी की रेखाएँ जब जीवन की लकीर को काटती हैं तो सबसे पहले ये मुश्किल होती है कि जीवन में कदम कदम पर व्यक्ति को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, निश्चित तौर पे करना पड़ रहा है। अब ये करियर और धन की रेखा को काट रही है तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह आपको भयंकर उतार चढ़ाव झेलने पड़ रहे हैं। मस्तिष्क की लकीर को काट रही है तो मानसिक तनाव की स्थिति कम नहीं होती है, तनाव जैसे खत्म ही ना हो रहा हो ऐसी स्थितियों को ये प्रबल करती है। साथ में जब ये भाग भी उभरा हुआ हो तो बेवजह की चिंताओं को ये निरंतर देती है, या कोई ना कोई ऐसी वजहें ये बनाती है कि व्यक्ति तनाव की स्थिति में लगातार रहता है और सुबह उठने में कई बार आलस्य बहुत ज्यादा दिए देता है। जब ये हृदय की रेखा को काटती है तो परिवार का जो सुख है उसमें ये तनाव की स्थिति देता है। तो यही चीजें ये यहाँ पे दे रहा है। दूसरा, इसमें जाल भी बन रहा है और जब हथेली में जाल बनना शुरू होता है तो प्रैक्टिकल रूप में इसके दुष्परिणाम दिखाई देते हैं। और सबसे पहला प्रभाव देता है ये आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन में उलझन की स्थिति क्रिएट होने बैठ जाती है, व्यक्ति दुविधा में आने बैठ जाता है और कई बार वो कंफ्यूजन की स्थिति में रहता है और जो उसकी निर्णय लेने की ताकत है वो धीरे-धीरे क्षीण होने बैठ जाती है। दूसरा, इसका प्रभाव आपके रिश्तों पर पड़ता है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी हो जाती हैं, व्यक्ति उस चरम सुख का भोग नहीं कर पाता है। और यहाँ पे परिवार को लेके, संतान को लेके जो चिंताएँ हैं अभी दिखाई दे रही हैं, अभी उनका सॉल्यूशन नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं एक शानदार उपाय आपको दे रहा हूं, आप उन उपायों को करें तो आगे जाके निश्चित ही संभावनाएँ रहेंगी। तो मैं दोबारा हाथ देखूँगा आपका तो कहूँगा कि अब संभावना है, अभी उपाय दे रहा हूं। तीसरा, इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। ऐसे में आर्थिक रूप से आप लड़खड़ा जाते हैं और खासकर ये वाला हिस्सा बुध का अगर नीचे दब जाए, इसमें कितने अच्छे भी चिन्ह हो तो भी व्यक्ति दरिद्रता की ओर जाता है, आर्थिक रूप से बीमार स्थिति में आ जाता है। चौथा, इसका जो प्रभाव है आपकी सेहत पे पड़ता है, आपका स्वास्थ्य, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें विकार आने बैठ जाते हैं। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका आपकी डेवलपमेंट, आपकी प्रोग्रेस पे पड़ता है। कहीं ना कहीं आपका जो सफलता का स्तर है वो घटने बैठ जाता है, माइनस की तरफ आने बैठ जाता है, शून्य की तरफ। तो जो मनुष्य जीवन की पाँच मुख्य चीजें हैं उन पे इस चीज का जबरदस्त प्रभाव पड़ता है और इसी को ठीक करना है। किस तरह से ठीक करेंगे देखिएगा। एक तो मैं आपको वनस्पति स्नान दूँगा, उसकी एक छोटी सी प्रक्रिया है, जरूर करेंगे। दूसरा, हो सके तो सूर्य क्रिया भी जरूर करिएगा, अगर कर सकते हैं तो दूँगा जरूर मैं, वो आपको चॉइस करना है, आप कर सकते हैं ठीक है, नहीं कर सकते हैं किसी परिस्थितिवश तो कोई जबरदस्ती नहीं है। लेकिन दिव्य योग ध्यान क्रिया एक प्रकार का प्राणायाम है, योग है, ठीक है ना, तो ये जरूर आपको करना है।
और कुछ चीज़ें मैं एक छोटा सा उपाय और दूँगा जो बहुत सारी चीज़ों को लेके है, एक प्रकार की साधना है, अगर कर सकें तो आपके लिए शानदार रहेगी, बहुत ही शानदार परिणाम आपके जीवन में आएँगे, ये आपकी हथेली बता रही है। अब अन्य चीज़ों पे चले। ये आपका जो है बृहस्पति का पर्वत है, इसकी जो फिंगर है जो झुक रही है, ये है आपकी इंडेक्स की फिंगर। इसका जो कर्व लेना है वो बता रहा है कि धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी आपके अंदर रहेगी, ईश्वर में विश्वास रहेगा, अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना भी बढ़ेगी जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी। और दयालुता है, करुणा की भावना है आपके अंदर बहुत अच्छी तरह से उभरने वाली है। दूसरी बात, आपके व्यक्तित्व को कभी भी क्रूरता है और निष्ठुरता है छू नहीं पाएगी और इसका लाभ भी आपको जीवन में होगा। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ। जीवन में यश पाने की चाह रहेगी, नेम फेम पाने की चाह रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, फैलाव उसको मिल जाए, एक ब्रांड बनकर उभर आ जाए, ऐसी इच्छा भी रहेगी। यहाँ पे इससे बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी है, तो निश्चित रूप से चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत, रिस्क लेने की ताकत बहुत अच्छी रहेगी और उसमें कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की ताकत भी रहेगी और यही चीज़ आपको जीवन में शानदार स्थिति में ले जाएगी और खासकर 41 ईयर से। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ। धन कमाने की ललक जबरदस्त बनी हुई है और आगे जाके इसका फायदा मिल रहा है और यहाँ पे ये इसकी पहले पूर्व तक पहुँच रही है। ऐसे लोग लेट सही, देर से सही, लेकिन प्रैक्टिकल रूप से बड़ा मुकाम हासिल करते हैं। या तो प्रैक्टिकल रूप से ऐसे व्यक्ति आपको उत्कृष्ट व्यापारी दिखेंगे या नौकरी कर रहे हो, चाहे वो सरकारी नौकरी हो या प्राइवेट नौकरी हो, ऐसे लोग आपको अधिकारी लेवल के व्यक्ति दिखेंगे। ऐसे लोगों का उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहता है और बहुत अच्छी सफलता ये लोग पाते हैं, आप भी पाएँगे दो चीजों के कारण। एक तो कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी शानदार रहने वाली है, इसके कारण आप ज़्यादा सफल होंगे। और दूसरा, स्वयं के बलबूते पे जो कुछ करने वाला गुण आपके अंदर है उसके कारण आप जबरदस्त सफलता अपने जीवन काल में हासिल करेंगे। लेकिन बुद्ध को आपको ठीक करना पड़ेगा।
हृदय की रेखा आपकी बहुत अच्छी है, आगे चलकर आपकी महत्वाकांक्षाएं बहुत अच्छी रहेंगी, सकारात्मक सोच हावी होगी, बहुत आगे बढ़ने की सोच रहेगी, आपकी इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी और इसके लिए एन केन प्रकारेण जो भी हो सकता है आप करेंगे। आपकी मस्तिष्क रेखा थोड़ा धैर्य की कमी बता रही है, आपको धैर्यवान होना चाहिए, इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। जीवन की रेखा बहुत अच्छी है, अंत में एक मछली का sign बन रहा है इस प्रकार से। परिवार के प्रति बहुत केयरफुल व्यक्तित्व रहेगा और अपने जन्म स्थान से दूर जाके आप आगे चलकर बहुत बड़ा विस्तार करेंगे, फैलाव करेंगे, ये भी स्पष्ट दिख रहा है। इसके बारे में और इसके बारे में हमने ऑलरेडी बता लिया है। अब यहाँ पे देखेंगे तो एक मछली का यहाँ पे sign बन रहा है। रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आपका आकर्षण बना रहेगा और अपने अंदर ऐसी नॉलेज रहेगी कि उसकी टीचिंग तक दे सके। यहाँ पे रेखा बहुत अच्छी है, लेकिन अभी जो है इसका प्रभाव ज़्यादा नहीं पड़ा है, आगे चलकर प्रभाव पड़ेगा और ऐसी बेसिक नॉलेज रखेंगे कि लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। स्थितियां दिख रही है। यहाँ पे भी स्पष्ट चिन्ह नहीं बने, जब बनेंगे तो मैं आपको जरूर जो है आगाह करूंगा। सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है। अभी इसमें जाल है, किसी चीज को लेके बहुत ज्यादा सोच रहे हैं, चिंताएं भी कर रहे हैं, बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, तो भी अभाव की स्थिति नजर आ रही है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की अनुभूति होनी चाहिए अभी वो दूर तक दूर तक भी नहीं दिखाई दे रही है। तो थोड़ा दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। कई बार कंफ्यूजन, उलझन और दुविधा जीवन में दिख रही है, लेकिन आगे चलकर इसका सॉल्यूशन नजर आ रहा है। हाँ, पराक्रम जीवन में बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव रहेगा, परिस्थितियों से भागेंगे नहीं बल्कि डटकर उसका मुकाबला करेंगे। और ऐसी स्थिति आ रही है जो आपसे मिलेगा वो भी कंफर्टेबल फील करेगा। मंगल बहुत अच्छा है। आपका बृहस्पति थोड़ा सा परिवार को लेके अभी चिंताओं को दिखा रहा है और जो सुख की अनुभूति होनी चाहिए उसमें कमी दे रहा है, लेकिन आगे चलकर बहुत सम्मान और आनंद ये दिलाएगा। इसके बारे में हमने पहले बता दिया है। सूर्य को थोड़ा प्रबल करना बहुत जरूरी है और इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया मैं दे रहा हूं आपको, इसके बारे में भी हमने बता दिया है।
चंद्रमा की स्थिति धीरे धीरे ठीक हो रही है और करीबन साल भर में ही ये अच्छी स्थिति में आता हुआ नजर आ रहा है। तो मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती आ रही है, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता हुआ दिख रहा है। शरीर का हार्मोनल सिस्टम धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। डेढ़ एक साल में जो है स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां बहुत कम रह जाएंगी। क्रिएटिविटी बहुत अच्छी आएगी और सकारात्मक सोच बनी रहेगी, ये आपकी हथेली बता रही है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली की एक एक चीज़ों के बारे में विस्तार से बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, आप करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ आपको मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।